mukesh sahani और तेजस्वी मिलकर भाजपा को तबाह करने की प्लानिंग तय कर चुके हैं। mukesh sahani ने कहा कि भाजपा वाले उनको धमका रहे हैं। mukesh sahani 4 करोड़ की गाड़ी में यात्रा कर रहे हैं, ये हमको फोन करके धमकी देता है कि तोरे जैसा नेता हम कई गो पैदा कर सकते हैं। ये हमरा लाइन नहीं है, ये mukesh sahani का लाइन है। mukesh sahani ने कल कहा कि हमको फोन आता है और फोन करते वो लोग कहते हैं तोरे जैसा कई गो नेता पैदा कर देंगे। उनको पता नहीं कि हम बिहारी हैं, बिहारी को बिगाड़ना इतना आसान नहीं होता। बिहारी अपने पे आ जाए तो फिर क्या होता है वो सबको पता है। नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मेरा नाम हमजा है और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिए। mukesh sahani, हाँ वही mukesh sahani जो खुलेआम सीना ठोक के कहता है कि 4 करोड़ के या-, बस में हम यात्रा करेंगे। भाई हमारा समाज गरीब है, हमारे लोग गरीब हैं, हम गरीब नहीं हैं और हम इसलिए यात्रा उस बस में नहीं करेंगे कि हमारे पास पैसा है, हम इसलिए यात्रा करेंगे कि हमारा लोग देखे, सीखे और जाने कि देखिए अगर पढ़ लिख लिए, आपको अपना हक मांग लिए और आप अपने लिए खड़े हो गए तो कल mukesh sahani की जगह आप उस बस में होंगे, आपका भी अपना 4 करोड़ का गाड़ी, बस या बंगलो होगा, आप भी हेलीकॉप्टर से दौरा करेंगे। हर समाज में एक नेता ऐसा होना चाहिए जो लोगों को ख्वाब दिखाए और उस ख्वाब के लिए रास्ते पे चलना भी बताए। mukesh sahani 4 करोड़ की गाड़ी में यात्रा कर रहे हैं, ये लोगों को खटक रहा है। mukesh sahani ने कहा कि भाजपा वाले उनको धमका रहे हैं, इनडायरेक्ट वे में कहा। mukesh sahani इस धमकी से डरने वाले नहीं। बिहारी डरता है जी नहीं, बिहारी डरता नहीं, लड़ता है। और वही mukesh sahani ने करके दिखाया कि mukesh sahani एक बिहारी है और वो एक निषाद समाज से आते हैं जो पानी में कितना भी धार हो तो डुबकी लगाना और नदी को पार करना नहीं भूलता। जब इंसान मझधार में होता है तो कौन पार लगाता है? सहनी समाज ही पार लगाते हैं। अब बिहार में मझधार में है और बिहार में जो मझधार में है भाजपा, और भाजपा ऊपर से धमकी दे रही उस mukesh sahani को, जिस mukesh sahani ने 2020 में यह ख्वाब दिखा दिया और यह सच करके दिखा दिया कि भाजपा के साथ भाजपा यहां सत्ता में आ सकती है नीतीश कुमार के साथ। भाजपा फिर चढ़ गई, अब mukesh sahani उतारने आ गए हैं, तेजस्वी के साथ मिलने जा रहे हैं mukesh sahani। mukesh sahani से ऑफ कैमरा जब आप बात करेंगे या सूत्रों के हवाले से जो खबर है, mukesh sahani और तेजस्वी मिलकर भाजपा को तबाह करने की प्लानिंग तय कर चुके हैं। mukesh sahani तेजस्वी के साथ आने की तैयारी कर चुके हैं। mukesh sahani यूं ही सीना ठोक कर आंखों में आंखें डालकर भाजपा को नहीं चेता रहे हैं कि सुनिए हमरा आपके फोन कॉल से जरिको डर नहीं लगता, होंगे आप देश की सबसे बड़की पार्टी, होंगे आप सबसे ज्यादा सांसद वाले पार्टी, होंगे आप सबसे ज्यादा राज्यसभा वाले पार्टी। हम बिहारी हैं, हम वो बिहारी हैं जब अपने पे आ जाएं तो पहाड़ तोड़ देते हैं। आपका घमंड किस चीज का है साहब? mukesh sahani के इस हौसला के पीछे वो इकलौते नहीं, Tejashwi Yadav का हाथ है। Tejashwi Yadav और nitishkumar का पता है कि उनको समर्थन मिलने वाला है और इसीलिए कल जिस तरह से आप पूरा भाषण, वो भाषण उठाइए, सुनिए एक एक सेकंड को सुनिए, आपको समझ में आ जाएगा कि मुकेश सहनी ने एक बार भी कटाक्ष Tejashwi Yadav और नीतीश कुमार पे क्यों नहीं किया। उनके हर भाषण के चौथे लाइन में भाजपा भाजपा इनडायरेक्ट क्यों होती थी? क्यों उन्होंने आखिर बता दिया कि भाजपा वाले फोन करके बोलते हैं कि तुम्हारा औकात दिखा देंगे, तुमको हम बता देंगे कि नेता कैसे पैदा किया जाता है। नेता कोई पैदा नहीं करती, नेता जनता बनाती है। यह सच है कि जनता जिसको चाहे नेता बना ले, जनता जिसको चाहे गद्दी से उतार दे। अब बिहार में युवा और तजुर्बा दोनों राज करेगा, ये चीज अब सामने आ गई है। Mukesh Sahani, Tejashwi Yadav, नीतीश कुमार, ये सारे मिलकर अब रास्ता फैला रहे हैं। और कल Tejashwi Yadav ने एक ट्वीट किया था, आपको याद होगा, ठीक है, कि एकता में बल होता है, वो तस्वीर थी, वो लालू यादव के साथ तस्वीर थी, मगर उस ट्वीट के बहुत सारे मायने हैं। और ठीक उसी दिन ट्वीट करना जिस दिन मुकेश सहनी ये सारा कुछ भाषण दे रहे हैं, तो समझिए कि Tejashwi Yadav और मुकेश सहनी साथ आ रहे हैं। कभी भी गठबंधन का अनाउंस हो जाएगा जब मुकेश सहनी यात्रा से वापस आएंगे। बस मुकेश सहनी की कुछ शर्तें हैं जो महागठबंधन को मांगनी है, और mukesh sahani, Tejashwi Yadav, nitishkumar, Congress साथ आ गई तो भाजपा जो नेता बनाने की बात करती है, शायद ही उनके नेता की यहां पर विजय और विजय होगी। बाकी आप अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।